नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए एक सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आज मैं आपको पनीर और गोभी मिक्स सब्जी विथ butter के साथ बना के दिखाने वाली हूँ, जो बिल्कुल ही रेस्टोरेंट जैसा स्वाद देती है। और आप इस स्वादिष्ट सब्जी को चपाती, रोटी या सिर्फ राइस के साथ सर्व कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये पनीर और गोभी की मिक्स सब्जी बनाने के लिए मैंने गैस पे एक बर्तन रख दिया है। फिर सबसे पहले हमें इसमें चार चम्मच घी डालना है। तो मैं ये सब्जी घी में बनाने वाली हूँ, तो आप घी की जगह तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, मगर घी में ये सब्जी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो सबसे पहले अभी हमें इस घी को पूरी तरह से मेल्ट करना है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच जीरा डालना है और जीरे को हमें इस घी में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी जीरा घी में अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक प्याज की प्यूरी डालनी है। तो मैंने एक प्याज को मिक्सर के बर्तन में डाल के उसकी प्यूरी बनाई है। फिर इसे भी हमें घी में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी प्याज घी में अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। फिर हमें इसमें एक चम्मच चॉप किए हुए अदरक और लहसुन डालनी है। तो आप इसकी जगह एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर इसे भी हमें घी में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी अदरक और लहसुन भी घी में अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। फिर उसके बाद हमें इसमें एक टमाटो की प्यूरी डालनी है। तो मैंने एक टमाटो को मिक्सर के बर्तन में डाल के उसकी प्यूरी बनाई है, तो उसे भी हमें घी में अच्छी तरह से फ्राई कर लेनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें आठ कड़ी पत्ता डालने हैं और इन्हें भी हमें घी में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी कड़ी पत्ता घी में अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है। तो मैंने यहाँ दो हरी मिर्च को बारीक कट करके इसमें डाला हुआ है। फिर इन्हें भी हमें अच्छी तरह से घी में फ्राई कर लेना है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक कप काजू की पेस्ट डालनी है। तो मैंने एक कप काजू को मिक्सर के बर्तन में डाल के उसकी पेस्ट बनाई है। फिर इसे भी हमें घी में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। फिर हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है और इन्हें भी हमें घी में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो ये सारे मसाले अच्छी तरह से फ्राई होने चाहिए। तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालनी है। तो हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली हुई है। फिर इसे भी हमें घी में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है।
तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। फिर उसके बाद हमें इसमें एक कप पनीर के क्यूब्स डालने हैं। तो मैंने यहाँ पचास ग्राम पनीर लिया है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक कप बारीक कट किया हुआ गोभी डालना है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छे से मिक्स करना है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक कप पानी डालना है और इन्हें हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मैंने यहाँ इसमें एक कप पानी डाला हुआ है, तो आप अपने हिसाब से इसमें पानी डाल के इसकी ग्रेवी बना सकते हो। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर आखिर में हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई हरी धनिया डालनी है और इस सब्जी को हमें दो मिनट तक अच्छे से पकाना है। तो अभी ये सब्जी अच्छी तरह से पक चुकी है और ये अभी बनके तैयार हो चुकी है। तो आप इसे चपाती, रोटी या सिर्फ राइस के साथ सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नई वीडियो में। तो thanks friends watching my video.